Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा पतले हैं, आपके बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं, हेयर फॉल की आपको प्रॉब्लम है, तो आप ऑयलिंग किस तरह से करें, कौन-कौन सी चीज़ें ऑयल में ऐड करें जिससे कि आपके बाल बिल्कुल लॉन्ग, Strong एंड हेल्दी बने। तो गाइज़, आज की वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो गाइज़, आज मैं ऑयलिंग के लिए यूज़ कर रही हूँ Parachute oil, almond oil, Bajaj almond oil and mustard oil. ये तीनों ही ऑयल हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। तो आज मैं इन्हीं तीनों को यूज़ करूँगी। काफ़ी टाइम से मैं इन तीनों ऑयल को मिक्स करके यूज़ कर रही हूँ। अगर आपको हेयर फॉल की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा, आपके बाल बहुत ज़्यादा पतले हैं, तो आप इस तरह से ऑयल ऑयलिंग कीजिए। सबसे पहले तो मैंने चार से पाँच बड़े चम्मच मस्टर्ड ऑयल लिए हैं, उसमें मैंने कुछ बूंदे बजाज Almond oil की डाली है और मैंने थोड़ा सा इसमें नारियल का तेल ऐड किया है, पैराशूट ऑयल। इन तीनों को मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। आप चाहे तो इसमें एक विटामिन ई का कैप्सूल भी ऐड कर सकते हैं, वो भी हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। सबसे पहले आपको स्कैल्प पर इसे अप्लाई करना है, अच्छी तरह से पूरे स्कैल्प पर आपको ऑयलिंग करनी है। हल्के हाथों से ऑयलिंग करनी है, बहुत ज़ोर ज़ोर से बालों पर मसाज नहीं करनी है। बहुत ज़्यादा मसाज करने से भी हमारे बाल टूट जाते हैं। स्कैल्प पर ऑयलिंग कीजिए, पार्टीशन करके सारे स्कैल्प पर अच्छी तरह से ऑयल लग जाना चाहिए। इसमें जो हमने बजाज Almond oil ऐड किया है वो हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। अगर आप ये वाला ऑयल अकेला यूज़ करते हैं ना तो मतलब बहुत ज़्यादा ये ऑयल गर्म होता है, तो इसकी कुछ बूंदें ही आप इसमें यूज़ कीजिए, आपको बहुत अच्छे रिज़ल्ट देखने को मिलेंगे। हेयर फॉल की प्रॉब्लम आपकी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। अगर आपके बाल लंबे नहीं हो रहे हैं, आपको अपने बाल बहुत ज़्यादा पतले लगते हैं, तो आप इस तरह से ऑयलिंग कीजिए, आपको बहुत अच्छे वाले रिज़ल्ट देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं कि स्कैल्प पर मैंने इस ऑयल को लगाया है। हल्के हाथों से साथ में आपको मसाज करते रहना है। मस्टर्ड ऑयल तो वैसे भी बारह महीने हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। विंटर एंड समर दोनों में ही आप मस्टर्ड ऑयल का यूज़ कर सकते हैं। नारियल का तेल, जैसे कि अभी विंटर स्टार्ट है तो मैंने इसमें नारियल का तेल भी ऐड किया। आप देख सकते हैं कि सबकी क्वांटिटी मैंने कितनी कितनी ली है। बहुत थोड़ा थोड़ा सा आपको दोनों ऑयल इसमें मस्टर्ड ऑयल में ऐड करने हैं। जैसे जैसे आप ऑयलिंग करेंगे साथ में आपको मसाज करते रहना है। अलग से बहुत ज़्यादा बालों पर मसाज नहीं करनी है, उससे भी आपके बाल टूट सकते हैं। ऑयलिंग करने का भी एक तरीका होता है, बहुत ज़्यादा हैवी Hair Oiling हमें अपने बालों पर नहीं करनी चाहिए। उतना ही ऑयल लगाइए जितनी आपके बालों पर इसकी नीड है। अगर आप ऑयलिंग करके नहीं रख सकते तो जिस दिन आपको हेयर वॉश करना है उससे एक दिन पहले ही आप ऑयलिंग कर लीजिए, ओवरनाइट इसे रखें, इससे भी आपको पूरा इसका अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा।
और अगर आप हमेशा ऑयलिंग करके रखते हैं तो अच्छी तरह से ऑयलिंग करके ब्रेड बनाकर रखें, बालों को ओपन ना रखें ज़्यादा। और बहुत ज़्यादा बन बनाकर भी अगर आप रखते हैं ना तो उससे भी हमारे बाल टूटते हैं, बन बनाने से भी। इसीलिए आप हमेशा ब्रेड बनाकर रखें। तो आप देख सकते हैं कि मैंने किस तरह से ऑयलिंग की है और किस तरह से मैंने मसाज की है। जिस तरीके से मैंने मसाज किया है, इससे तो एक बालों में टेंगल्स बिल्कुल भी नहीं पड़ते। अगर बालों में टेंगल्स नहीं पड़ेंगे तो हमारे बाल टूटेंगे नहीं। अगर आप अपने बालों पर ज़ोर ज़ोर से मसाज करेंगे तो उससे बाल टूट भी सकते हैं। साथ में आपको और मसाज करते रहना है, कानों की साइड पर, नेक पर अच्छी तरह से मसाज करनी है। मसाज इस तरह से करनी है कि बाल आपके बिल्कुल सीधे सीधे ही रहे, बालों को ऊपर नीचे ऐसे नहीं करना है। तो देखिए साथ में मैं नेक पर भी इस तरह से मसाज कर रही हूँ जिससे कि ब्लड सर्कुलेशन ठीक रहे। कानों की साइड पर भी मैं अच्छी तरह से मसाज कर रही हूँ। ऑयलिंग करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप अपने बालों को बहुत ज़्यादा ड्राई रखेंगे तो आपके बाल कमज़ोर होंगे, आपके बालों की लेंथ नहीं इंक्रीज़ होगी। अगर आप बिल्कुल लॉन्ग Strong हेल्दी बाल चाहते हैं तो उसके लिए सबसे जो ज़रूरी है वो यही है कि हमें ऑयलिंग करनी चाहिए। अगर आप हर टाइम ऑयलिंग नहीं करके रख सकते तो आप वीक में एक बार भी ऑयलिंग कर सकते हैं। तो देखिए जिस तरह से मैंने बालों पर ऑयल लगाया उस तरह से बालों में एक भी टेंगल नहीं पड़ा है, कोई बाल नहीं निकला है। और बालों में आप शाइन देख सकते हैं, इतनी सुंदर बालों में शाइन आई है। इसके बाद मैंने ब्रेड बनाई है। ब्रेड बनाकर आप ओवरनाइट रखिए, बालों को ओपन मत रखिए, लूज़ ब्रेड आप बना सकते हैं। रात को सोते टाइम भी आप लूज़ ब्रेड बनाकर सो सकते हैं। अगर गाइस आप इस तरह से ऑयलिंग करेंगे, अपने बालों का ध्यान रखेंगे तो आपके बाल बहुत जल्दी लंबे होंगे, बालों की लेंथ इंक्रीज़ होगी, हेयर फॉल की प्रॉब्लम आपकी ख़त्म होगी, ईचिंग, डेंड्रफ की कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं होगी।
होप गाइज आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो चलिए गाइज अब मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी, तब तक के लिए thank you, bye.